Hello friends, welcome to Manju knitting channel. Friends, आज मैं आपके लिए ये देखिए कितना सुंदर सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये देखने में जितना सुंदर लग रहा है, बनाना इसे उतना ही आसान है फ्रेंड्स। ये सीधी साइड से ऐसे नज़र आ रहा है, फ्रंट साइड से, बैक साइड से ऐसे नज़र आएगा। इसको बनाने के लिए जो हमें फंदे लेने हैं, आप फोर के मल्टीपल से फंदे लेंगे, फोर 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 ऐसे फंदे डालते जाएंगे। लास्ट में टू फंदे एक्स्ट्रा और टू फंदे एज स्टिच के लिए। आप पहले फोर फोर के हिसाब से फंदे डालते जाएं, लास्ट में टू फंदे एक्स्ट्रा डालें और टू फंदे एज स्टिच के लिए डालें। तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पे बिल्कुल अच्छी तरह से सेट आ जाएगा। इसे आप ladies sweater, gents half बाजू sweater, फुल बाजू sweater, जैकेट, बच्चों का sweater, top, stole, muffler, cap, blanket कुछ भी बना सकते हैं। किसी भी प्रोजेक्ट पे इस डिज़ाइन को आप डाल सकते हैं। बिल्कुल आसान डिज़ाइन है फ्रेंड्स। इसको बनाने के लिए पहले आप बॉर्डर बना लेंगे। बॉर्डर के ऊपर अगर आपने फंदे बढ़ाने हैं तो उल्टी रो में पहले फंदे बढ़ा लेना, क्योंकि सीधी साइड से इस डिज़ाइन को हमने स्टार्ट करना है। इसको आप किसी भी कलर में बना लेंगे, लाइट कलर में, डार्क कलर में, किसी भी कलर में बना लेंगे। हर कलर में ये डिज़ाइन बहुत सुंदर लगने वाला है। फ्रेंड्स, मेरी पूरी कोशिश रहती है कि मैं कोई भी डिज़ाइन बताऊं आपको तो पूरा बोल के रिपीट करती हूँ मैं, ताकि जब भी आप कोई डिज़ाइन बनाने लगे तो आपको बनाते समय कोई भी मुश्किल ना आए, कोई भी परेशानी ना आए, आप बिल्कुल आराम से उस डिज़ाइन को बना लें। इसलिए मैं पूरा बोल बोल के साथ साथ में रिपीट करती रहती हूँ। आप मेरे साथ साथ ही बनाया करो। अभी आप फोर फोर के मल्टीपल से six four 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 twelve फंदे, टू फंदे एक्स्ट्रा, टू फंदे एज स्टिच डाल लें, मेरे साथ साथ बनाएं। फ्रेंड्स, आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर किया करें, बेल आइकन फ्रेंड्स ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलो फिर इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। कैसे बनाएंगे ये देखिए, मैंने फोर फोर फोर, ये देखिए फोर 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 के हिसाब से फंदे डाल लिए, टू फंदे एक्स्ट्रा डाले हैं और टू फंदे एस स्टिच के लिए डाले हैं। तो फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। पहले हमें पूरी रो सीधा सीधा बनाते हुए जाना है, सारे फंदे हमें सीधे सीधे बनाने हैं। सेकंड रो सारे फंदे हमें उल्टे उल्टे बनाते हुए जाना है। Second row complete. Third row, third row में क्या करेंगे, पहला फंदा सीधा। अब ये देखिए यहाँ पे हमें एक दो, ये देखिए दो हमने टू रो बना के कंप्लीट किया है, एक दो, यहाँ से निकालना है हमें, यहाँ से निकालना है, ये देखिए सीधा, फिर दो फंदे सीधे, फिर से एक दो, इनके बीच में से यहाँ नीचे से निकालना है, निकाला, फिर से दो फंदे सीधे, फिर से इन दोनों के एक दो, यहाँ से निकालेंगे सीधा, फिर दो फंदे सीधे, फिर यहाँ से निकालेंगे, फिर दो फंदे सीधे, फिर दोनों के नीचे से निकालेंगे, फिर दो फंदे सीधे, फिर यहाँ से निकालेंगे दोनों के नीचे से, फिर दो फंदे सीधे, फिर ये देखिए दोनों के यहाँ से निकालना है, फिर दो फंदे सीधे, ये देखिए दो फंदे सीधे, फिर लास्ट में यहाँ से ये देखिए यहाँ पे भी हमने टू रो बनाई थी, ये देखिए टू रो यहाँ से निकालना है, स्टिच सीधा बना लेंगे। उल्टी रो, पहला फंदा उल्टा बनाएंगे, जो हमने लूप नीचे से निकाला था उसे बिना बुने लेना है और जो सीधे बनाए थे उन्हें उल्टा बनाते जाना है। पूरी रो में ऐसा ही करना है। दो फंदे उल्टे, जो नीचे से लूप उठाया था वो बिना बुना निकालते जाना है। लास्ट वाला फंदा उल्टा। ये देखिए, अब क्या करेंगे, पहला फंदा सीधा। अब ये देखिए, ये लूप लेंगे और ये दोनों जो सीधे फंदे बीच में है इन्हें लेंगे, एक लूप इधर का लेंगे, एक लूप इधर का लेंगे, चारों को पीछे वाली साइड से, ये देखिए पीछे वाली साइड से सीधा बनाएंगे। ये देखिए सीधा बनाया, फिर इन्हीं चार फंदों को आगे की तरफ से सीधा बनाना है। ये देखिए आगे की तरफ से सीधा बनाएंगे। ये देखिए, ये देखिए, फिर से ये दो फंदे हमें सीधे निकालने हैं, सीधे बनाए। फिर से इन दो लूप लेंगे और दो बीच वाले लेंगे फंदे जो बीच सीधे बनाए थे, दो साइडों के लूप लेंगे। यहाँ फिर से हमें पीछे की तरफ से सीधा बनाना है, फिर आगे की तरफ से सीधा बनाना है इन चार फंदों को। ये देखिए, ये देखिए, फिर से दो फंदे सीधे, फिर से इन चार फंदों को एक साथ लेना, दो लूप लेने हैं साइडों के, दो बीच वाले फंदे लेने हैं, पीछे की तरफ से सीधा बनाएंगे, फिर आगे की तरफ से इन चारों को सीधा बनाएंगे। दोनों तरफ से सीधा ही बनाना फ्रेंड्स। ये देखिए, फिर से दो फंदे सीधे, फिर से ये चार फंदे, दो लूप वाले और दो सीधे जो बनाए थे, पहले सीधा पीछे की तरफ से बनाएंगे, फिर आगे की तरफ से भी इन चार फंदों को एक साथ लेके सीधा बनाना है।
ये देखिए, ये देखिए, लास्ट वाला फंदा सीधा बना लेंगे। अब पूरी रो हमें उल्टी उल्टी बनाते हुए जाना है। पूरी रो में सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाते हुए चलेंगे। अब ये वाला डिज़ाइन अब इन दो फंदों पे आएगा, इन दो फंदों पे आएगा ये वाला डिज़ाइन। तो पहले ये दो फंदे सीधे बना लेंगे। अब ये लूप इन दोनों फंदों के दोनों साइड पे निकालना है। यहाँ से निकालेंगे दो फंदे सीधे, फिर यहाँ से निकालेंगे, फिर दो फंदे सीधे, फिर यहाँ से निकालेंगे, फिर दो फंदे सीधे, फिर यहाँ से निकालेंगे, यहाँ से निकाला, फिर यहाँ से निकालेंगे, दो फंदे सीधे, एस स्टिच सीधा। उल्टी रो में तीन फंदे उल्टे, लूप को बिना बुने लेंगे, दो फंदे उल्टे, जो लूप नीचे से निकाले थे वो बिना बुने निकालते जाएंगे और जो सीधे बनाए थे उन्हें उल्टा बनाते जाएंगे। अब फिर से हम वैसा ही करेंगे। पहले तीन फंदे हम सीधे बना लेते हैं। अब फिर से इन फंदों को, ये देखिए, इन फंदों को पीछे की तरफ से पहले पीछे की तरफ से सीधा बनाएंगे, फिर आगे की तरफ से इन चार फंदों को आगे की तरफ से सीधा बनाएंगे। ये देखिए, फिर दो फंदे सीधे, फिर इन फंदों को चारों को पहले पीछे से सीधा बनाएंगे, फिर आगे से सीधा बनाएंगे। फिर दो फंदे सीधे, फिर से इन चार फंदों को पहले पीछे से सीधा बनाएंगे, फिर इन चार फंदों को आगे से सीधा बनाएंगे। दो फंदे सीधे, एज स्टिच भी सीधा बनेगा। उल्टी रो सारे फंदे उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स, जैसे जैसे आप डिज़ाइन बनाते जाएंगे बिल्कुल आसान लगता जाएगा आपको। बिल्कुल आसान डिज़ाइन है, इसे बना के ज़रूर ट्राई करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। ये देखिए, ये डिज़ाइन ऐसे बन के आएगा। पूरे प्रोजेक्ट पे डालोगे तो ये ऐसे नज़र आएगा। इसे ज़रूर बना के ट्राई करना friends. Thank you for your time. आगे मिलेंगे नई वीडियो के साथ।